Hello student, welcome to this video. कक्षा 10वीं मासिक टेस्ट पेपर माह जुलाई विषय गणित पूर्णांक 30 नंबर का रहने वाला है। आपका जुलाई माह का जो टेस्ट है इस प्रकार से हो सकता है। और देखिए पूरे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप सभी प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट करके जाइएगा, आपके टेस्ट में बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे। और ये आपकी त्रैमासिक परीक्षा, छमाही परीक्षा और वार्षिक परीक्षा सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। निर्देश है, सब सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, निर्देश को पढ़कर ही आप इस प्रश्न पत्र को शुरू कर सकते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है छियानवे पर 404 का एचसीएफ होगा। देखिए चैप्टर नंबर फर्स्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आपकी बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा गया है, आप देख सकते हैं पिछले पेपर उठा के, ठीक है। तो छियानवे और चार सौ चार का एचसीएफ जो है वो चार निकलेगा। कैसे निकलेगा वो मैं आपको बता दूं। जब छियानवे और चार सौ चार में छोटी संख्या छियानवे है, छियानवे से आप भाग देंगे चार सौ चार में, ठीक है। जब छियानवे से चार सौ चार में भाग देंगे तो ये आपका कितने बार जाएगा, देखिए छियानवे यानी कि छियानवे का एक बार जाएगा, दो बार जाएगा, आप भाग दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार बार हम देख के देखते हैं, ठीक है। तो फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, टू कैरी आ जाएगा, और फोर नाइन या थर्टी सिक्स और टू थर्टी एट, यहाँ पर थ्री एट्टी फोर हो गया, ठीक है। अब जीरो बचा यहाँ पर, यहाँ पर टू बचा, यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा। अब देखिए अब जो बीस आ चुका है हमारा शेषफल, अब इस शेषफल से हम यहाँ पर छियानवे में फिर से भाग देंगे, ठीक है। तब तक भाग देते जाएंगे जब तक कि पूरा कट ना जाए, और जब पूरा कट जाएगा मतलब यहाँ पर शेषफल में कुछ नहीं बचेगा, तो आपका जो भाजक है वही आपका क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। तो बीस से छियानवे में भाग देंगे तो चार बार जाएगा, ठीक है, तो अस्सी आ जाएगा। मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि अन्य प्रश्न भी इस प्रकार से आए तो वो भी आपसे बन जाए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अस्सी, छियानवे में से अस्सी जाएगा तो छः बचेगा, यहाँ पर एक बचेगा, सोलह बचेगा, ठीक है। अब सोलह, सोलह बचा शेषफल में, अब सोलह से भाग देना है आपको, ठीक है। अब देख सकते हैं अब हम सोलह से भाग देंगे बीस में, तो फिर से आप सोलह से बीस में भाग देंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर कर, फिर से यहाँ पर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आए। देखिए अब हमें सोलह से भाग देना है बीस में, अब सोलह का बीस में एक बार जाएगा तो सोलह बचेगा, यहाँ पर मतलब चार बचेगा। अब चार बचा है, चार से फिर सोलह में देंगे क्योंकि तब तक देते जाना जब तक यहाँ पर जीरो ना बचे शेषफल, ठीक है। अब सोलह में देंगे तो चार चौक सोलह। अब देखिए, अब देख सकते हैं आप यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, तो अब जो भाजक है आपका चार, यही आपका क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान है। इस प्रकार से आप एचसीएफ निकाल सकते हैं दो संख्याओं का, ठीक है। तो इसका आंसर चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि अब देखिए यदि द्विघात बहुपद A X square plus B X plus C के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होगा, यानी अल्फा गुणा बीटा का मान क्या होगा, ठीक है। तो ये आपको बताना है। देखिए याद रखिएगा बहुपद के जो शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा यानी इनका गुणनफल, शून्यकों का जो गुणनफल होता है वो होता है सी अपॉन ए, ठीक है, सी बाय ए।
ठीक है। यहाँ पर भी जो भी सी होगा, यहाँ पर हो सकता है दस हो, अचर पद होता है सी, तो यहाँ पर जो भी है उसके बटे में ए जो नहीं, यानी कि जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है वो उसके बटे में होगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अब यदि बात की जाए यहाँ पर, देखिए अभी तो हमने यहाँ पर अल्फा इंटू बीटा देखा, यदि पूछ ले अल्फा प्लस बीटा तो ये क्या होता है, ये होता है माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। शून्यकों का जो योगफल होता है माइनस बी अपॉन ए होता है, ठीक है, याद रखना है आपको। रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन देखिए, समीकरण x दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पाँच में यदि x बराबर एक है तो y बराबर क्या होगा। देखिए मैंने यहाँ पर सॉल्व कर दिया ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये देखिए आप देख सकते हैं दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर पाँच दिया गया है। अब यहाँ पर हमें चूंकि x का मान एक रखना है तो x का मान जब आप एक रखेंगे यहाँ पर तो दो गुणा में है x के, ठीक है, तो दो इंटू वन प्लस थ्री मतलब तीन वाई बराबर पाँच, दो प्लस तीन वाई बराबर पाँच, तो तीन वाई बराबर पाँच माइनस दो हो जाएगा क्योंकि पक्षांतर हमने कर दिया। तो जो यहाँ पर प्लस की संख्या होती है वो जैसे प्लस की संख्या दो है तो उस तरफ जाएगी तो माइनस की हो जाएगी, ठीक है। तो पाँच प्लस दो हो गया तीन, तो तीन वाई बराबर अपना आपका जो बचेगा तीन। तो अब देखिए तीन वाई बराबर तीन है तो वाई बराबर तीन बटे तीन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पक्षांतर करने पर गुणा की भाग में भाग की गुणा में पहुँच जाती है। यहाँ पर गुणा में है तीन, तो वाई यानी कि वाई बराबर हो जाएगा तीन बटे तीन, तो एक आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अन्य भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद देखिए द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C का विभक्त कर क्या होगा, तो विभक्त कर का सूत्र याद रखिए, डी बराबर B square minus four A C होता है, ठीक है, B square minus four A C होता है। सही जोड़ी देख लीजिए, सही जोड़ी यहाँ पर देखिए, सही जोड़ी बनाइए, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नहीं सी वन बटे सी टू है, तो इसका आपका निकाय का क्या हल होगा ये आपको बताना है। तो देखिए इस स्थिति में कोई हल नहीं होता है, ठीक है, जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं बी वन बटे बी टू हो तो ये निकाय का अद्वितीय हल होगा। और एक और स्थिति होती है उसको भी याद रखिएगा, जब तीनों बराबर हों, ठीक है, ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के बराबर है सी वन बटे सी टू के, तो इस स्थिति में निकाय के अनंत तथा अनेक हल होंगे, ठीक है, अनंत हल होंगे, अनंत तथा अनेक हल। तो ये भी आपको याद रखना है जब तीनों बराबर हो तो, ठीक है। अब देखिए सत्य सत्य देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। सत्य सत्य में पहला क्वेश्चन है, जब d आपका देखिए या तो d जीरो के बराबर हो या आपका d जीरो से बड़ा हो, ठीक है, तो वर्ग समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं। ये सत्य है या असत्य बताना है। तो ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि यदि d की वैल्यू देखिए इसका मतलब क्या होता है, जिस तरफ ये आपका खुला रहता है ये यानी कि बड़ा है, ठीक है, यानी d की तरफ खुला है तो d बड़ा होना चाहिए, और जीरो की तरफ इस प्रकार से है तो जीरो छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो d यदि बड़ा है मतलब विविक्त कर का मान यदि बड़ा है, d क्या होता है, विविक्त कर होता है b square minus four A C होता है। यदि d आपका बड़ा है तो वर्ग समीकरण के जो मूल होते हैं वो वास्तविक होते हैं, ये याद रखिएगा आप, ठीक है। तो ये सत्य है इसलिए मैंने इसमें सत्य लगाया है। अब देखिए यहाँ पर तीन स्थितियाँ होती हैं जिनको आपको याद रखना है, ठीक है, ये विविक्त कर के संदर्भ में, ठीक है। D यदि आपका जो है विविक्त कर है यदि जीरो के बराबर हो, ठीक है, d बराबर जीरो हो, ओनली बराबर हो, ठीक है, तो आपका क्या होगा, दो बराबर मूल होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और उसके बाद यदि दो भिन्न वास्तविक मूल हो तो ये स्थिति क्या होती है, वो स्थिति होती है कि आपका d जो है, दो भिन्न वास्तविक मूल होते हैं तो d जो है बड़ा होता है, जीरो छोटा होता है। इसका मतलब क्या है, d की जो वैल्यू है वो जीरो के बाद ही होगी, यानी कि एक हो सकती है, दो हो सकती है, तीन हो सकती है, लेकिन आपकी जीरो से कम नहीं होगी। जीरो से कम का मतलब क्या है, माइनस में वैल्यू, तो माइनस में नहीं होगी, ठीक है। और जब आपका देखिए जीरो बड़ा हो डी छोटा हो, तीसरी स्थिति देखिए कोई वास्तविक मूल नहीं, ठीक है। तीसरी स्थिति देखिए जब डी छोटा हो जीरो बड़ा हो, यानी कि डी का मान जो है माइनस एक हो, माइनस दो है, कुछ भी हो सकता है, मतलब आपका कुछ भी हो जीरो से छोटी, ठीक है, क्योंकि माइनस एक छोटा होता है, जीरो बड़ा है, आपको याद रखना है, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जीरो आपका बड़ा होता है, माइनस में कोई भी संख्या हो, जितना माइनस में संख्या बड़ी होगी उतनी छोटी, इसका मतलब क्या, माइनस चौदह ज़्यादा छोटी है as compare to minus one, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखिएगा। तो तीनों स्थितियां आपको अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, रूट दो एक परिमेय संख्या है, तो ये असत्य है, ठीक है, क्योंकि ये अपरिमेय संख्या है, ठीक है। एक शब्द वाक्य में देख लीजिए, रैखिक बहुपद की घात कितनी होती है, तो रैखिक बहुपद है तो एक घात होगी, द्विघाती बहुपद की दो घात होती है। दो चरों में रैखिक समीकरण का मानक रूप है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, A x square sorry A x plus B x plus C बराबर जीरो, ठीक है। अब दो अंकी प्रश्न में देख लीजिए, संख्याओं 135 और 225 का यहाँ पर आपको निकालना है एच सी एफ। तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार से पूरा सॉल्व मैंने कर दिया है, जैसा मैंने बताया था पहला क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव का, उसी प्रकार से इसको सॉल्व करना है, उस प्रकार से आप कर सकते हैं, इसका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस के शून्य ज्ञात कीजिए तथा शून्य के तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की भी जांच कीजिए। तो दिया गया बहुपद इस प्रकार से है, उसके बाद गुणनखंड इसके हम निकालेंगे, तो गुणनखंड आप आसानी से निकाल सकते हैं, एक्स प्लस दो एक्स प्लस पाँच इसके निकाल आएंगे। देखिए कक्षा नौवीं में आपने पढ़ा होगा गुणनखंड कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो अब देखिए इसके गुणनखंड निकाला है एक्स प्लस दो एक्स माइनस पाँच, अब इसका हम शून्य निकाल सकते हैं इसके बराबर में जीरो करके, ठीक है। अब यहाँ पर पक्षांतर कर देंगे तो एक्स बराबर माइनस दो आ जाएगा, यहाँ पर एक्स बराबर माइनस पाँच आ जाएगा। तो दोनों ही यहाँ पर लिख सकते हैं माइनस दो या माइनस पाँच आपके शून्य हो जाएंगे। संबंध की सत्यता की जांच आप इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको उदाहरण में भी दिया गया क्वेश्चन है आपकी बुक में, ठीक है। अब देखिए विलोपन विधि से हल कीजिए, दूसरा क्वेश्चन है तीन एक्स प्लस पाई बराबर दस, दो एक्स माइनस दो वाई बराबर दो। तो देखिए इस प्रकार से आप लिख लेंगे, जो कि समीकरण को आपको यहाँ पर कोई भी एक संख्या आप, आपको एक, एक जैसी बनानी होगी, ठीक है। इसको आपको यहाँ पर दो से गुणा कर देंगे ताकि ये छः हो जाए, और यहाँ पर तीन से कर देंगे ताकि ये भी छः हो जाए, ताकि ये कट सके, ठीक है।
तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं, तीन से गुणा कर देंगे तो इस प्रकार से ये बन जाएगा आपका समीकरण और इस प्रकार से पूरा बाई का मान आ जाएगा। तो ये आपका विलोपन विधि इस प्रकार से आप कर सकते हैं, एक्स का मान ग्यारह बटे चार आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद गुणनखंड विधि से एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए, तो इस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। पूरा सॉल्यूशन आपके सामने है, इस प्रकार से आप सॉल्व करेंगे। अब प्रश्न क्रमांक सात है, तीन अंकीय प्रश्न, ठीक है। दो प्रश्न पूछे जाएंगे तीन अंकीय। देखिए ऐसी दो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए हो सकता है आपके स्कूल में यदि जितने चैप्टर हुए हैं उतना ही आए, लेकिन मासिक कैलेंडर के आधार पर मैंने ये तैयार किया है। मासिक कैलेंडर के आधार पर ही आपके प्रश्न पूछे जाने चाहिए आपके masik test में, क्योंकि जुलाई तक का जो सिलेबस है उसमें आपके दो, तीन और चार एक भी, ठीक है, एक से चार तक के अध्याय आपके कंप्लीट हो जाने चाहिए, उसी के आधार पर ये टेस्ट आपका आएगा, ठीक है। तो देखिए ऐसी दो संख्या ज्ञात कीजिए जिसका योग सत्ताईस और गुणनफल एक सौ बयासी हो, ये वाला क्वेश्चन और ये दोनों क्वेश्चन, ठीक है, इनको आप बुक में देखिए और उससे अच्छे से आप सॉल्व करके जाइएगा, ठीक है। मैंने बाकी का सॉल्यूशन बता दिया, इनका आप स्वयं करेंगे, ठीक है। ये आसानी से हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वैसा ही सॉल्व करना है। प्रतिस्थान में प्रतिस्थापन विधि बहुत ही सरल है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये दो क्वेश्चन और हैं, मतलब आठवां क्वेश्चन है वो एक ही क्वेश्चन है, चार नंबर में पूछा जाएगा। तो ये आपका अध्याय दो से है और ये अध्याय आपके एक से है। तो इन दोनों प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट करके जाइएगा, ठीक है। हो सकता है कोई ना कोई पूछ ले। तो इस प्रकार से आप सभी कंप्लीट करके जा सकते हैं आपके masik test के लिए, इससे आपकी त्रैमासिक परीक्षा की भी तैयारी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और इसी प्रकार से आपके सभी वीडियोस जो हैं वीडियोस मिलते रहेंगे, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और चैनल को विजिट जरूर कीजिएगा। अन्य विषयों के इस प्रकार से आपको video मिल जाएंगे और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि आपकी आने वाली परीक्षाओं की तैयारी भी हो सके। Thanks for watching.